Hello everyone, easy physics by nk channel पर आप सब लोगों का एक बार फिर स्वागत है। बेटा चैप्टर नंबर 10 अपन पढ़ रहे हैं और बहुत इंतजार के बाद पाठ नंबर 10 प्रत्यावर्ती धारा यानी ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स का जो पहला पार्ट है वो आज अपन कंप्लीट कर लेंगे। केवल तीन आंकिक प्रश्न अपने इसमें से बचे हुए हैं, उन तीनों को कंप्लीट करके फर्स्ट पोर्शन जो है वो आज अपन कंप्लीट करेंगे। चैप्टर नंबर 10 के प्रत्येक वीडियो को आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, लेकिन ये जो बचे हुए तीन आंकिक प्रश्न हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इनमें फंडामेंटल कुछ अलग तरीके के अप्लाई होने वाले हैं और अक्सर यही वो तीन सवाल हैं जिनमें बच्चों को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है। तो चलिए बिना किसी विशेष भूमिका के डायरेक्ट अपन क्वेश्चन नंबर 13 शुरू करेंगे। क्या कह रहा है प्रश्न संख्या 13, पढ़िए। एक कुंडली का शक्ति गुणांक 60 हर्ट्ज आवृत्ति पर, आवृत्ति की वैल्यू दे रखी है, F बराबर लिख देता हूं मैं 60 हर्ट्ज, ठीक है। इस 60 हर्ट्ज की आवृत्ति पर जो शक्ति गुणांक है उसकी वैल्यू 0.707 हो जाती है। यार शक्ति गुणांक को किससे लिखा था? सर कोस फाई से लिखते हैं, इतनी देर में भूल गए क्या? शक्ति गुणांक को कोस फाई से लिखते हैं 0.707। कोई मात्रक दे रखा है क्या? सर मात्रक तो नहीं दे रखा, यानी शक्ति गुणांक एक मात्रकहीन राशि होती है, ये बात अपन जानते भी हैं और यहां पे मैच भी हो रही है। सवाल कह रहा है कि यदि आवृत्ति 120 हर्ट्ज हो जाए, यानी पहले आपको आवृत्ति कुछ और दे रखी है और अब आवृत्ति कुछ और बना रहा है, तो पहले वाली आवृत्ति को F1 कह देना चाहिए और इसको अपने को F2 कह देना चाहिए। और कितनी हर्ट्ज कर रहा है? 120 हर्ट्ज कर देते हैं। तो दूसरी आवृत्ति बनाने पर शक्ति गुणांक क्या हो जाएगा? जब आवृत्ति चेंज होगी तो शक्ति गुणांक भी चेंज होगा। पहले वाले शक्ति गुणांक को फाई वन कह देते हैं और दूसरे वाले को फाई टू कह देते हैं, यानी कि आपको कॉस फाई टू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। सर शक्ति गुणांक में और आवृत्ति में क्या रिलेशन होता है? सर ऐसा तो हमने पढ़ा ही नहीं कि शक्ति गुणांक और आवृत्ति में कोई संबंध होता है क्या, लेकिन नहीं पढ़ा फिर भी आपको इनडायरेक्टली कोई ना कोई रिलेशन तो बनाना पड़ेगा बेटा। तो कोस फाई की वैल्यू चाहिए। चलिए शुरुआत करते हैं, अपन माथाफोड़ी करेंगे, थोड़ी बहुत प्रयास करेंगे। कोस फाई के आगे जो वैल्यू दे रखी है ये वैल्यू मुझे थोड़ी सी जानी पहचानी सी वैल्यू नजर आ रही है। क्या वैल्यू हो सकती है सर? ये जो कॉस फाई वन की वैल्यू दे रखी है जिसका मान 0.707 है, ये जो 0.707 है सर ये वन बाई रूट टू की वैल्यू होती है। अरे वाह, ये तो काम हो गया अपना, वन बाई रूट टू होता है। अच्छा कोस के फॉर्मेट में वन बाई रूट टू जो वैल्यू है वो कितने डिग्री का होता है? सर कोस 45 का मान कितना? अरे हाँ, कोस 45 का मान तो वन बाई रूट टू ही होता है, और कोस को 45 के रूप में लिखूं तो मैं पाई बाई फोर लिख सकता हूं। तो यहां पे दोनों तरफ वैल्यू सेम है, यानी फाई वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा? पाई बाई फोर हो जाएगी। तो पहला वैल्यू आप यहां पे लिखेंगे phi one is equal to pi by four. अच्छा फाई वन क्या होता है?
फाई क्या होता है सर? फाई यानी जो कलांतर होता है उसका अपन कोस थीटा का घटक लेकर के शक्ति गुणांक बनाते हैं। परिपथ में क्या लगी हुई है? कुंडली लगी हुई है। कलांतर दे रखा फाई वन, यार कलांतर में जब फाई वन दे रखा है तो जरूर कलांतर का कोई रिलेशन लेना चाहिए अपने को, यानी कलांतर के द्वारा ही अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कलांतर को क्या लिखते हो सर? कलांतर को हम लिखते हैं टेन फाई। वन की बात कर रहे हैं तो वन तो लगाना पड़ेगा। कुंडली के लिए कलांतर कितना होता है? कुंडली है, डेफिनेटली इसमें कोई ना कोई प्रतिरोध भी हो सकता है, हालांकि कहीं प्रश्न में चर्चा नहीं कर रखी है कि कोई प्रतिरोध है, फिर भी अपन प्रयास करते हैं एक बार। देखिए इसकी वैल्यू होती है sir X L by R, कुंडली और प्रतिरोध के लिए, ठीक है, एक्स एल बाई आर. अच्छा फाइव वन की वैल्यू तो आ गई ना आपके पास, पाई बाई फोर, फटाफट लिख दीजिए। तो सर टेन फाइव वन की जगह पाई बाई फोर लिखो। टेन पैंतालीस की वैल्यू कितनी होती है बेटा? सर टेन पैंतालीस की वैल्यू तो वन होती है। अरे ये एक्स एल बाई आर जो कि टेन फाइव वन है, वैल्यू रखते ही वन हो गया, यानी एक बात स्पष्ट हो गई आपके पास। क्या स्पष्ट हो गई? अब आप यहां पे लिख दें कि sir X L upon R की वैल्यू वन है, इस आर को दूसरी तरफ भेजेंगे मल्टीप्लाई में जाएगा, तो आपके पास रिलेशन आ गया X L is equals to R. Very good, कुछ ना कुछ तो निकल करके क्लियर हुआ है, ठीक है। अच्छा X L upon X L equals to R one आ गया। यार एक काम करो, एक्स एल को आप फ्रीक्वेंसी के फॉर्मेट में लेकर के आओ, क्योंकि आपको फ्रीक्वेंसी यहां पे दे रखी है। तो इसको आप लिख सकते हो कि सर टेन फाइव वन, और टेन फाइव वन में वैल्यू आ जाएगी, एक्स एल की वैल्यू लिखो ओमेगा एल अपॉन आर, और ओमेगा एल की वैल्यू लिखोगे तो आपको लिखना पड़ेगा टू पाई फ्रीक्वेंसी वन वाली एल अपॉन आर. कुंडली सेम है तो इसका प्रेरकत्व है और इसका प्रतिरोध तो समान ही रहेगा। इसे आप इक्वेशन नंबर एक कह दीजिए, दिक्कत नहीं होनी चाहिए। जब ये वाला रिलेशन फाइव वन के फॉर्मेट में दे रखा है और आपको फाइव टू निकालना है, तो ऐसा का ऐसा आप दूसरा रिलेशन भी लिख दीजिए दूसरी फ्रीक्वेंसी के लिए। सर टेन फाइव टू लिख सकते हैं, यहाँ पे क्या चेंज हो जाएगा, केवल फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी, F two L upon R आ जाएगा। यह आपके पास इक्वेशन नंबर दो हो गया, ठीक है। अच्छा टेन फाइव वन की वैल्यू तो है ना आपके पास, ये एक्स एल अपॉन आर, या फिर आप कह दीजिए टेन फाइव वन की वैल्यू तो सर कितनी है, वन दे रखी है। तो आप एक काम करो, समीकरण नंबर एक में दो में टेन फाइव वन की वैल्यू तो है। अरे हाँ, अगर मुझे टेन फाइव टू की वैल्यू पता चल जाए, कक्षा दस में त्रिकोणमिति तो हम पढ़ के आए हैं, त्रिकोणमिति में कोस फाई को टेन के फॉर्मेट में लिखना सीखा था अपन ने, कोई ना कोई फॉर्मूला तो पढ़ा था कि कोस फाई आ जाए यदि आपके पास टेन फाई हो, तो मुझे इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना होगा। दोनों समीकरण को सॉल्व करूं तो मैं कुछ ऐसे लिख सकता हूं कि समीकरण नंबर एक और दो को डिवाइड कर दो। कैसे करूं? मैं एक काम करता हूं, समीकरण दो में समीकरण एक का भाग लगा दें, समीकरण दो में समीकरण एक का भाग लगाने पर, या फिर आप लिख सकते हैं विभाजित करने पर, भाग करने पर, विभाजित करने पर, विभाजित थोड़ी ज्यादा शुद्ध हिंदी हो जाएगी। तो क्या हो जाएगा बेटा? सर ये हो जाएगा टेन फाइव टू और बट्टा में हो जाएगा टेन फाइव वन, और टेन फाइव टू की वैल्यू क्या हो जाएगी? Two pi F two L upon R, और बट्टा की वैल्यू मल्टीप्लाई में जाएगी तो आर ऊपर आ जाएगा, two pi F one L हो जाएगा। आर से आर गया, एल से एल गया, टू पाई से टू पाई गया। क्या रिलेशन बना सर? रिलेशन बन गया टेन फाइव टू अपॉन में तो वन लिख दूंगा ना, क्योंकि टेन फाइव वन की वैल्यू तो आपके पास वन है, और ये वैल्यू क्या आ जाएगी? ये वैल्यू आ जाएगी F two upon F one. यार एफ टू और एफ वन की वैल्यू तो दे रखी है, एफ टू की वैल्यू दे रखी है वन ट्वेंटी, एफ वन की वैल्यू दे रखी है सिक्सटी, ये रिलेशन तो आ गया दो। टेन फाइव टू की वैल्यू कितनी आ गई? दो आ गई। अरे हाँ, टेन फाइव टू की वैल्यू जब दो आ गई तो सर अब हम कैलकुलेशन कर सकते हैं। कैसे कैलकुलेशन करोगे? आपको क्या चाहिए सर? मुझे चाहिए कोस फाइव टू। बेटा कोस फाइव को सेक के फॉर्मेट में लिख सकते हैं क्या? हाँ सर, वन बाई सेक लिख सकते हैं, one by sec phi two. अच्छा, सेक को टेन के फॉर्मेट में लिखा जा सकता है क्या? एक प्रमेय पढ़ी है आप लोगों ने, एक सर्वशमिका पढ़ी है। क्या पढ़ी है? चूंकि one plus tan square theta this is equals to sec square theta, पढ़ा ना? यहां से स्क्वायर हटेगा तो पूरे के ऊपर रूट लग जाएगा, यानी सेक फाई की जगह one plus tan square phi का रूट लगा सकते हैं। अरे सर ये तो काम पूरा ही हो गया, मजा आ गया इस प्रश्न में तो। तो इसको लिख सकते हैं वन, स्क्वायर हटाएंगे तो इसको लिख सकते हैं रूट, इसको लिख सकते हैं one plus tan square phi two. बहुत बढ़िया, वन लगाया, रूट लिखा, वन लगा, tan square phi, tan square phi करो, टेन फाइव टू की वैल्यू दो आई थी, दो का डायरेक्ट स्क्वायर कर दो बेटा, चार हो गया। अरे सर ये तो वन अपॉन रूट फाइव हो गया, नहीं आया समझ में? वन अपॉन रूट फाइव हो गया। आपको वैल्यू किसकी चाहिए थी? कोस फाइव टू की वैल्यू चाहिए थी, बस यही हो गया, कोस फाइव टू बराबर वन अपॉन रूट फाइव हो जाएगा। और इसको आप सोल्व कर लें, वन अपॉन रूट फाइव निकाल लो, और रूट फाइव निकालेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी होती है? रूट फाइव की वैल्यू याद होनी चाहिए। अरे सर ये होती है दो पॉइंट, रूट फाइव की वैल्यू होती है कितनी? दो पॉइंट दो तीन छह के अप्रोक्सीमेट होती है। और अब यहां से आप वैल्यू निकाल लें, कॉस फाइव टू, वन को डिवाइड कर दो इस पूरी वैल्यू से, कितना हो जाएगा? जीरो पॉइंट, भाग लगाना तो आता होगा ना बेटा, वीडियो की स्क्रीन को पॉज कर लें, भाग लगा दें, zero point four फोर सेवन। मात्रक लिखूंगा क्या? नहीं लिखना है, तो लिखना तो पड़ेगा क्या? मात्रकहीन। अपने को अपनी तरफ से किसी प्रकार की कोई कमी नहीं छोड़नी चाहिए। ये प्रश्न बहुत आसानी से अपन कंप्लीट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि पूरा प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसके बाद में बारी आती है अपने प्रश्न संख्या 14 की। स्क्रीन पे देखें, एक LCR परिपथ में प्रत्यावर्ती वोल्टता V दे रखी है, कितनी दे रखा है? 230 वोल्ट, 230 वोल्ट। ये जो वोल्टेज है ये शिखर मान है या आरएमएस मान है? आप जानते हैं कि प्रत्यावर्ती वोल्टेज का जो मीटर के द्वारा, किसी भी वोल्ट मीटर के द्वारा जो कैलकुलेटेड वैल्यू होती है वो तो आरएमएस वैल्यू होती है सर। आरएमएस वैल्यू दे रखी है, एल का मान दे रखा है 5 हेनरी, अरे वाह। इसके बाद में दे रखा है कैपेसिटेंस धारिता कितनी, 80 माइक्रोफैरड। यार माइक्रो को हटा करके इसका झंझट ही खत्म करो, कितना लिखूं, 10 की पावर माइनस सिक्स फैरड लग जाएगा। प्रतिरोध का मान आर बराबर दे रखा है 40 ओम, वेरी गुड। पहला प्रश्न, अनुनादी आवृत्ति ज्ञात करो। पहला प्रश्न, अनुनादी आवृत्ति, अनुनादी आवृत्ति को किससे लिखते हो? अनुनादी आवृत्ति को एफ आर से लिखते हो। बेटा एफ आर की वैल्यू निकालो, क्या होती है? रिलेशन याद है क्या अनुनादी आवृत्ति की? One upon two pi root L C. शाबाश, 1 लिखा, 2 पाई का मान 3.14, इसके बाद में रूट लगाया, एल का मान 5, सी का मान 80, 10 की पावर माइनस छह। दिक्कत बोलो, शाबाश, वन अपॉन दो से गुणा कर दो, ये छह पॉइंट दो आठ हो गया, रूट में कितना हो गया, आठ पंजो चालीस, चार सौ, चार सौ का वर्गमूल बीस, दस की पावर माइनस छह का वर्गमूल दस की पावर माइनस तीन, ऊपर ले जाओ दस की पावर माइनस तीन को, ऊपर जाते ही बन गया एक हजार, बटा में कितना रह गया, बटा में रह गया छह पॉइंट दो आठ इंटू में बीस, जीरो ने जीरो को मुड़ा दिया, कितना रह गया बेटा, ऊपर रह गया हंड्रेड, नीचे रह गया दो से गुणा करो, आठ दूनी सोलह, दो दूनी चार और एक पांच, और छह दूनी बारह है। अब भाग लगा दो, सौ में बारह पॉइंट पांच छह का भाग लगाओ, क्या आंसर आएगा? वीडियो की स्क्रीन को पॉज करके फटाफट भाग लगाओ देखें। अरे मेरे लाल कितना आएगा भाग, जल्दी बताओ। सात पॉइंट सिक्स नाइन आ जाएगा। अरे क्या निकाल रहे थे, आवृत्ति, मात्रक तो बताना पड़ेगा बेटा, हर्ट्ज हो जाएगा। तो इस तरह से अपन ने अनुनादी आवृत्ति को यहां पे कैलकुलेट कर लिया। नंबर दो पे चलो, फटाफट चलो नंबर दो पे। सवाल कह रहा है कि परिपथ की प्रतिबाधा और अनुनादी आवृत्ति पर धारा का शिखर मान। अनुनादी आवृत्ति पर प्रतिबाधा क्या होती है? बहुत अच्छे से लिख सकते हैं आप। अनुनादी अनुनादी आवृत्ति पर प्रतिबाधा कौन बताएगा? अनुनादी आवृत्ति पर प्रतिबाधा कौन बताएगा? जल्दी बोलो, कैलकुलेशन की जरूरत ही नहीं है। Z बराबर होता है R। R कितना दे रखा है? 40। तो प्रतिबाधा कितनी हो जाएगी? 40 ओम हो जाएगी। निकालने की जरूरत ही नहीं है यार, ये तो पागल है, इसने तो सीधे सीधे आंसर ही दे रखे हैं। अरे वाह। फिर कह रहा है धारा का शिखर मान। क्या पूछ रहा है? धारा का शिखर मान लिख देना चाहिए यहां पे अपने को, धारा का शिखर मान निकालो बेटा। धारा का शिखर मान क्या होता है? सर धारा का शिखर मान जो होता है वो होता है आई नॉट. और आई नॉट क्या होता है? आई नॉट होता है सर वी नॉट अपॉन प्रतिबाधा जेड। वी नॉट निकाल के लाओ। वी नॉट दे रखा है क्या? ये तो आर एम एस दे रखा है, इसका तो वी नॉट बनाओ यार, हमने तो वी आर एम एस पहले से ही कंफर्म कर रखा है, डाउट ही नहीं है। तो आर एम एस वैल्यू को वी नॉट बनाने के लिए रूट दो से मल्टीप्लाई करते हैं ना, वी आर एम एस, और जेड के बराबर में क्या आ जाएगा? जेड के बराबर में जेड आ जाएगा। लिखो रूट दो का मान एक पॉइंट चार एक चार होता है। वी आर एम एस कितना दे रखा है? 230 दे रखा है। जेड कितना निकाला आपने? 40 निकाला। फटाफट कैलकुलेशन कर लो यार, भाग लगा दो इसमें, जीरो से जीरो गया, चार का भाग लगा दो, कैसे भी कर लो, मुझे नहीं पता, भाग मुझे नहीं आता, मुझे भाग नहीं आता, आपको तो आता होगा। फटाफट निकालो, आठ जीरो से गया, भाग निकालेंगे आठ पॉइंट वन थ्री अप्रोक्सीमेट। मात्रक तो मुझे आता है बहुत अच्छे से। शिखर मान, धारा का शिखर मान एम्पियर में हो जाएगा। दो प्रश्न कंप्लीट कर चुके हैं। तीसरा प्रश्न, परिपथ के तीनों अवयवों के सिरों पर वोल्टता के वर्ग माध्य मूल मान। तीन अवयव लगे हैं, एल है, सी है, आर है, इन तीनों के सिरों पर वोल्टेज का वर्ग माध्य मूल मान निकालना है। अरे ये तो गड़बड़ हो गई यार। V बराबर क्या होता है सर? V बराबर ओम का नियम कहता है V बराबर I R। R का मतलब प्रतिरोध है तो प्रतिरोध, प्रतिघात है तो प्रतिघात, तीनों पे अलग अलग निकालना है। वेरी गुड। I का मान तो तीनों में सेम रहेगा क्योंकि तीनों श्रेणी क्रम में है। चलिए कैसे निकाले, मैं एक काम करता हूं, पहले वीडियो की स्क्रीन को आप पॉज करके नोट्स लिख लें, मैं कॉपी को थोड़ा सा आगे स्किप करता हूं। ठीक है बेटा, चलिए थोड़ा सा आगे स्किप करते हैं।
ये लीजिए, मैंने कॉपी को यहां पे आगे स्किप कर लिया है। अब मैं तीसरा पार्ट निकाल रहा हूं। तीसरा पार्ट क्या पूछ रहा है? तीनों अवयवों के सिरों पर वोल्टेज चाहिए। ठीक है, तीनों अवयवों के सिरों पर वोल्टेज कैसे होगा? कैसे होगा तीनों सिरों के अवयवों पर वोल्टेज? अच्छा, वोल्टेज की कौन सी वैल्यू आएगी? वोल्टेज की कौन सी वैल्यू आएगी? सर वोल्टेज की तो आरएमएस वैल्यू आएगी। आरएमएस वैल्यू आएगी तो मैं एक काम करता हूं, वीआर निकालता हूं। वीआर क्या होता है? वीआर होता है करंट, और ये कौन सी वैल्यू है? आर का आरएमएस वैल्यू है। ध्यान देना यहां पे, सीधा सीधा आरएमएस वैल्यू है। आरएमएस वैल्यू के लिए करंट भी आरएमएस चाहिए और प्रतिरोध के लिए आर लगा दें। आर की वैल्यू आ गई क्या? आर की वैल्यू ये रही आठ पॉइंट एक तीन, आठ पॉइंट एक तीन। अरे ये तो शिखर मान है मेरे भाई, ये वैल्यू काम नहीं करेगी। क्या करना पड़ेगा सर? शिखर मान जो दे रखा है आई नॉट, उसको रूट दो से डिवाइड कर दो, आरएमएस वैल्यू आ जाएगी, इंटू में आर लगा देना। ये वैल्यू आपके पास आठ पॉइंट एक तीन है, इसकी वैल्यू एक पॉइंट चार एक चार होती है, इतनी तो होती है। अरे एक पॉइंट चार एक चार ही तो होती है। बहुत बढ़िया बेटा। आर की वैल्यू लिखो, आर की वैल्यू कितनी? फोर्टी दे रखी है। फटाफट कैलकुलेशन कर दो, काटा पीटी करो, भाग दौड़ लगाओ, कुछ तो भाग करना पड़ेगा। इसकी कैलकुलेशन आ जाएगी टू थर्टी वोल्टेज। ओके, कितनी आएगी? टू थर्टी वोल्ट आ जाएगी। वेरी गुड। कुंडली के सिरों पर श्रेणी क्रम में है, वोल्टेज अलग अलग हो सकता है। अब ये मत कहना कि सर वोल्टताओं का योग दो सौ तीस के बराबर रहेगा। ना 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 बेटा, ये प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम संयोजन नहीं है। वी एल कुंडली के बराबर क्या लगेगा फॉर्मूला? सर I R M S लगा लो। इसमें प्रतिरोध नहीं आएगा, इसमें प्रतिघात आएगा। क्या लगेगा? एक्सएल लगेगा। क्या लगेगा? एक्सएल लगेगा। क्या लगेगा? एक्सएल लगेगा। बहुत बढ़िया। क्या लगाओगे बोलो? I R M S की वैल्यू तो वही आपके पास आठ पॉइंट एक तीन बट्टा एक पॉइंट चार एक चार हो जाएगी। एक्सएल की वैल्यू क्या होती है? एक्सएल की वैल्यू जल्दी बोलो सर। एक्सएल की वैल्यू तो ओमेगा एल होती है। हाँ, ओमेगा एल होती है। ओमेगा कितना हो गया? ओमेगा तो निकालना पड़ेगा, ओमेगा तो हमने निकाला ही नहीं सर। ये तो टू पाई एफ होती है, एफ निकाल रखा है हमने, कितना? सेवन पॉइंट सिक्स नाइन। ये किसकी वैल्यू आ गई? टू पाई एफ इंटू में एल भी तो चाहिए, एल पांच दे रखा है। फटाफट सोल्व करो, सोल्व करो भाई, कैलकुलेशन तो मस्त है। वीडियो की स्क्रीन को पॉज कर लें, मैं रफ कॉपी निकालता हूं, मेरी रफ कॉपी में कैलकुलेशन करता हूं। इतनी कैलकुलेशन तो मुझे भी स्पीडली नहीं आती है।
मेरी जो कैलकुलेशन कह रही है वो इसका आंसर आएगा one four three seven point five volt. Okay, इसी तरह से आप लोगों को वीसी निकाल लेना है। वीसी क्या हो जाएगा, I R M S into X C. R M S value एक आठ पॉइंट एक तीन बटा एक पॉइंट चार एक चार, चार एक चार। एक्स सी की वैल्यू होती है one upon omega C, omega होता है टू पाई एफ, एफ की वैल्यू आ गई आपके पास सेवन पॉइंट सिक्स नाइन इंटू में सी की वैल्यू कितनी थी अस्सी, माइक्रो हटाया माइनस छह। कैलकुलेशन तो करनी पड़ेगी, कैलकुलेशन कौन करेगा, अपने को करनी पड़ेगी। फटाफट सॉल्व कर लीजिए यार, इसमें कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं है। क्यों? अगर आपको याद है तो अनुनाद की स्थिति में कुंडली के सिरों पर वोल्टेज और कैपेसिटर के सिरों पर वोल्टेज इक्वल होता है। याद करो फेजर आरेख, अनुनाद की स्थिति में ऊपर की तरफ वीएल, नीचे की तरफ वीसी, दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट करते हैं। टनटना, मजा आ गया ये तो। अरे बिना कैलकुलेशन करे ही मैंने इसका आंसर निकाल दिया। सही है या गलत है ये तो मैच कर लेना, कैलकुलेट करके देख लेना कि अपना सही है या गलत है। अगर रिजल्ट सेम आता है इसका मतलब अपन बहुत एक्सपर्ट हो चुके हैं भाई। चलिए स्क्रीन को पॉज करें, नोट्स को अच्छे से लिखें, चलते हैं अंतिम प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या पंद्रह। अरे वाह, अब बारी आ जाती है बेटा पंद्रहवें प्रश्न की। थोड़ा सा सतर्क हो जाना, अंतिम प्रश्न है क्योंकि आप जानते हैं कि अंतिम प्रहार ही होता है जो सफलता के नजदीक होता है। ठीक है, एक अपचायी ट्रांसफार्मर 2200 वोल्टेज को 220 वोल्टेज में परिवर्तित कर रहा है। आने वाला वोल्टेज कितना है, इनपुट वोल्टेज कितना है 2200, आउटपुट कितना है 220। लिख लूं क्या? लिख लीजिए सर। वी प्राइमरी का हो गया 2200 वोल्ट, सेकेंडरी कॉइल का वीएस हो गया 220 वोल्ट। बहुत बढ़िया, मजा आ गया। इसकी प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या, प्राथमिक कुंडली में एनपी लिख दें, कितने फेरे हैं बेटा? 5000 फेरे दे रखे हैं, आगे फेरे लिखने की आवश्यकता नहीं है। यदि ट्रांसफार्मर की दक्षता, कैपेसिटी, कैपेसिटी को अपन एन से लिखते हैं, कितनी प्रतिशत? 80% है। क्या मतलब आया? मतलब यह है कि यदि आप 100 वाट की शक्ति देते हैं तो 80 वाट की शक्ति आपको मिलेगी, 20 वाट की शक्ति है वो हास हो जाएगी। सवाल कह रहा है कि निर्गत शक्ति, आउटपुट पावर कितना? 8 किलो वाट दे रखा है। यार किलो को हटा दो, किलो को हटाओगे तो 8000 वाट हो जाएगा, ठीक है ना। 8000 वाट आपको दे रखा है। तो ज्ञात करो, पहले ज्ञात करो, क्या ज्ञात करो? नंबर ऑफ राउंड सेकेंडरी कुंडली में एनएस की वैल्यू निकालनी है।
रिलेशन पढ़ा है क्या वोल्टेज में और फेरों की संख्या में? बिल्कुल पढ़ा है। वोल्टेज है वो फेरों की संख्या के समानुपाती होता है, तो एनएस यदि मुझे निकालना है तो एनएस में एनपी का भाग लगा दूंगा और वोल्टेज में वीएस में वीपी का भाग लगा दूंगा। यदि मैं इसे सॉल्व करूं तो एनएस को दूसरी तरफ भेज दो, सॉरी एनपी को दूसरी तरफ गुणा में चला जाएगा, तो एनएस बराबर हो जाएगा VS upon VP into NP. VS दे रखा है 220, वीपी दे रखा है 2200 और एनपी 5000। अरे वाह, इस जीरो से ये जीरो गया, इस जीरो से ये जीरो गया, 22 ने 22 को काटा, तो एनपी की वैल्यू कितनी आ गई? एनपी बराबर हो गए बेटा 500 फेरे। फेरे यहां तो लिखना होगा, 500 फेरे हैं प्राथमिक कुंडली में। नंबर दो पे चलिए, नंबर दो पे क्या पूछ रहा है? आईपी। क्या पूछ रहा है? आईपी पूछ रहा है। आईपी का फॉर्मूला क्या होगा? पी बराबर फॉर्मूला होता है वीआई। प्राइमरी कुंडली के लिए रहे हो तो पी लगा दीजिए दोनों के साथ। तो आईपी मुझे चाहिए, तो आईपी का इक्वेशन बनाओ। सर ये प्राइमरी कुंडली का पावर बटा प्राइमरी कुंडली का वोल्टेज। प्राइमरी कुंडली का पावर कहीं है क्या? सर प्राइमरी कुंडली का पावर तो दे नहीं रखा, प्राइमरी कुंडली का वोल्टेज जरूर दे रखा है। यार ये तो गड़बड़ हो गई। प्राइमरी कुंडली का पावर जब तक नहीं होगा तब तक तो अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते। चलिए दूसरा पार्ट देख लीजिए एक बार, क्या पता प्राइमरी कुंडली की जो शक्ति है जिसे अपन निवेशी इनपुट पावर कहते हैं, निवेशी शक्ति कहते हैं, वो निकलवा ले। अरे क्वेश्चन के पार्ट नंबर चार में निवेशी शक्ति पूछ रहा है, जैसे ही निवेशी शक्ति आएगी आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो इसको एक बार यहीं अधर झूल में डाल दीजिए। तीसरे पॉइंट को पढ़ें, क्या कह रहा है सर? I S निकालो, I S की वैल्यू। तो जिस तरह से ये रिलेशन लगा है उसी तरीके से ये लग जाएगा, P S V S I S. Okay, P S कितना? पी एस, एस का मतलब आउटपुट भी कह सकते हैं। ये जो पीओ लिखा ना इसको आप पी एस भी लिख सकते हैं। और यहां से मेरे को I S की वैल्यू चाहिए तो पहले मैं फॉर्मूले को सॉल्व कर लेता हूं। तो ये मेरे पास P S upon V S हो जाएगा। पी एस कितना है? पी एस कितना है? पी एस तो सर 8000 वाट है। वी एस कितना है? वी एस तो सर 220 वाट है। जीरो ने जीरो को काटा, आठ सौ, आठ सौ बटा में रह गया 22, भाग तो लगाना पड़ेगा बेटा, 36.36 एम्पियर आ जाएगा। ठीक है, तीसरा पॉइंट भी हो गया। पहले चौथा पॉइंट सोल्व कर लो, क्या पता चौथे पॉइंट सोल्व करने के बाद में अपन दूसरा पॉइंट भी सोल्व कर लें। ये कह रहा है निवेशी शक्ति निकालो। निवेशी शक्ति का मतलब है पीपी निकालो। पीपी की वैल्यू अपने को निकालनी है। पीपी कैसे निकलेगा?
दक्षता दे रखी है ना यार, अरे दक्षता का भी तो कोई हिस्सा होगा। दक्षता क्या होती है? दक्षता होती है output power upon input power into hundred, यही तो होता है, output power upon input power into hundred, यही तो होता है। नहीं आया? अरे सॉल्व तो करना पड़ेगा भाई। आउटपुट पावर इनपुट पावर दक्षता, जल्दी करो फटाफट सॉल्व कर लो। देखें कुछ तो गड़बड़ है, क्या करोगे, जल्दी करो भाई, सॉल्व कर लो इसको फटाफट। मुझे निकालना क्या है, मुझे पीपी निकालना है, तो यार इस पीपी को इधर ले जाओ, एन को नीचे पटक दो, फॉर्मूले को सॉल्व कर लो। तो मेरे को पीपी निकालना है, तो पीपी में क्या हो जाएगा, पी आउटपुट इंटू में हंड्रेड हो जाएगा और अपॉन एन हो जाएगा। इसको पी आउटपुट कह दो या पी एस कह दो, एक ही तो बात है। पी आउटपुट कितना आया था जल्दी बोलो। सर पी आउटपुट तो आठ हजार आया था। ठीक है बेटा, किससे गुणा कर दो, सौ से, बटा दक्षता कितनी है अस्सी, जीरो ने जीरो को काटा, ये आठ सौ को आठ से डिवाइड करेंगे तो सौ हो जाएगा, और ये वैल्यू तो सौ को सौ से गुणा करोगे तो दस हजार वाट आ जाएगा। तो निवेशी शक्ति कितनी है, दस हजार वाट है। ठीक है, जब दस हजार वाट आपके पास निवेशी शक्ति आ गई तो अब ये सॉल्व भी हो जाएगा। दस हजार वाट बटा निवेशी वोल्टेज कितना है बाईस सौ, जीरो ने जीरो, जीरो ने जीरो को काटा, हंड्रेड बटा बाईस रह गया, बाईस चार अट्ठासी होता है, कितना रह गया दो सौ रह गया। सॉल्व कर लो, चार पॉइंट पांच चार एम्पियर हो जाएगा। ये लो साहब, कंप्लीट हो गया सवाल, मजा आ गया इसमें तो। बहुत शानदार प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। इसके साथ ही बेटा अपना फर्स्ट फिजिक्स के जो दस चैप्टर हैं वो आज अपने यहाँ पे कंप्लीट हो जाते हैं। अब अपन अगले वीडियो में सेकंड पार्ट शुरू करेंगे, सेकंड फिजिक्स शुरू करेंगे, जो रहेगी आपकी ऑप्टिक्स। ओके, प्रकाशी की पढ़ने वाले। चलिए, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज आप वीडियो को लाइक जरूर करें और इसे अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.